हैलो फ्रेंड्स, क्रियोन होममेड में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे घर पे सौफ्ट स्पंजी रजगुले इसके लिए हमें चाहिए एक लीटर फुल क्रीम दूद और एक नीम्बू दूद को मैंने बॉइल कर लिया है, अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी, क्योंकि गरम दूद में हम नीम्बू नहीं डालेंगे, जब वो ठंडा हो जाएगा, फिर हम उसमें नीम्बू का रस डालेंगे, जितनी जरूरत होगी, जितने में हमारा दूद फट ज जाएगा, उतना ही नीम्बू का रस आड़ करेंगे, छेना बन चुका है, अब हम इसे चनी से छान लेंगे, और छानने के बाद, जितना भी एक्सेज नीम्बू होगा, या नीम्बू का जो भी फ्लेवर होगा, उसको हम हटाने के लिए, एक बार इसे साफ पानी से धुल देंगे, और साफ कपड़े में अच्छे से बांद के रग देंगे, और एक्सेज जितना भी वाटर है, वो निकल जाएगा, और हमारा ये छेना रेडी है, अब हम अपने इस छेने को अच्छे से मैश कर लेंगे, और इसे बिलकुल सॉफ्ट बना देंगे, अभी तक मैंने इसमें कुछ एड नहीं किया है, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, फिर मैं इसमें एड करूँगी, अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब ना किया हो, तो प्लीज कर लीजे, आरा रोट है, एक चमच आरा रोट, अब मैं जो हमने अपना छेना मैश किया था, उसमें एक चमच आरा रोट मिक्स करेंगे, आरा रोट आप वरत में भी खा सकते हैं, ये रूट से बनता है, तो इसे वरत में भी खाया जाता है, मैं इसे मैश कर रहे हूँ, टाइम लगता पंदर से बीस मिनिट का टाइम लगेगा आप इसे बहुत थी अच्छे से मैश करते जाए जब तक एक बहुत ही सॉफ्ट सा छेना ना रेडी हो जाए तब तक आप इसे मैश करिए यह देखे धीरे धीरे यह थोड़ा सॉफ्ट होने लगा है चुके देखने पर आपको पता चल जाएगा कि अब यह रेडी हो गया है कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दे मैं आपको रेप्लाई करूँगे देखने से आपको अंदाजा लग जाएगा हमारा डू रेडी हो गया है अब इसकी हम बॉल बना लेते हैं जो भी शेप की आप बॉल बनाएंगे उसका दो गुना से धाई गुना वो फूल जाता है तो आप छोटी ही बॉल बनाएगा और यह बिल्कुल चिकनी बॉल बनाएगा कहीं से भी दराद न रह जाए क्योंकि वहाँ से फटने का डर होता है तो आप अच्छे से बिल्कुल स्मूध बॉल बना लीजाएगा सारी बॉल बनाके मैंने रेडी कर लिये हैं बिल्कुल एक साइस की एक बराबर और बिल्कुल स्मूध बॉल हमारी बन चुकी हैं अब हम चाशनी बना लेंगे चाशनी बनाने के लिए मैं जो अपनी शुगर ले रही हूँ वो मेरी पाकट वाली शुगर है अब खुली हुई चीनी लूज चीनी का इस्तमाल कर रहे हो तो चाशनी बनाते वक्त उसमें दो चम्मच दूर डाल दीजेगा तो जो भी चाशन की गंदगी है वो साइडा जाएगी और आप उस चाशनी की गंदगी को चम्मच से हटा सकते हैं तो आपकी चाशनी बिलकुल क्लियर बनेगी रजगुले जब बनके निकलेंगे तो बिलकुल वाइट बिलकुल सफेद डिखेंगे मैं कढाई में आदर लिटर पानी मैंने आट कर दिया है अब मैं उसमें 200 ग्राम चीनी डाल रहे हूं और इसे अच्छे से पका लेंगे हमारी चाशनी खौलती हुई होनी चाहिए पानी खौलने लगा है चाशनी बनके तयार हो गई है थोड़ी देर मैं इसे ढख देती हूँ चाशनी में बाल आ गया है अब मैं इसमें अपनी रजगुले आट करूँगी मैंने एक बार फिर से इनने चिकना कर लिया है कोई भी दरार ना रह जाए मैं एक एक करके इसमें आट करती जाओंगी पर चाशनी का टमप्रेचर एक जैसा ही होना चाहिए आपको पानी कम लग रहा हो चाशनी में तो आप उसमें गरम पानी धीरे धीरे आट कर दीजगा अभी भी हमारी चाशनी खौल रही है अब मैं इसे धग दूँगी और धग करके हमें इसे 15 से 20 मिनट पकाना है एक बार फिर से पलट देंगे फिर से इसे 5 मिनट पकाएंगे टोटल हमें 20 से 25 मिनट इसे कुक करना है bubbles आ रहे हैं इसमें सारी साइट से हमारे चेन्य अच्छे से पक जाएंगे यह देखे कितने अच्छे से bubbles आ रहे हैं पक गये हैं और यह अपने soft हो गये स्पंजी हो गये हैं size भी इनका double हो चुका है फिर से मैं इसे धग रही हूँ मैं इसे पांच मिनिट और पकाऊंगी यह देखिए हमारे चेनी के रजगुले तयार हैं से इंजुआई करिए थैंक यू